नमस्कार, Meri Healthy Life में आपका स्वागत है। आज हम नींबू के पानी से नहाने से क्या लाभ होता है वो देखेंगे। नींबू का पानी पीने से जितना लाभ होता है उतना ही लाभ उसे पानी में निचोड़ कर नहाने से होता है। नींबू को पानी में डालकर नहाने से स्किन एकदम सुंदर हो जाती है और स्किन चमकने लगती है। नींबू का पानी स्किन को साफ करता है। फोड़े, फुंसी, दाद, खाज आदि में नींबू को पानी में निचोड़ कर नहाने से दूर हो जाते हैं। बारिश के सीजन में स्किन पर फोड़े फुंसी ज़्यादा हो जाते हैं, तभी नींबू के पानी से नहाने से स्किन डिसीज से हम बच सकते हैं। पूरे दिन पसीने की स्मेल भी नहीं आती। इस पानी से नहाने से स्किन और बाल स्वस्थ और सुंदर हो जाते हैं। नींबू डालकर पानी से नहाने से एंटीसेप्टिक की तरह पूरे शरीर पर उसकी इफेक्ट बनी रहती है और स्किन पर फंगस भी नहीं होती। जो लोग साबुन से नहाना पसंद नहीं करते या तो साबुन की जिनको एलर्जी होती है, वो पानी में नींबू डालकर हर रोज़ भी नहा सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि जिनके शरीर का कलर एकदम डार्क है, यानी बचपन से भी जो लोग डार्क है वो भी रेगुलर इस पानी से नहाते हैं तो उनकी स्किन में भी निखार आता है। पानी ठंडा या गुनगुना जो भी यूज़ करे वो अपनी चॉइस पर है। एक बाल्टी पानी भरकर उसमें एक बड़ा नींबू निचोड़ लेना है। नींबू छोटे हो तो दो नींबू लेंगे और जो उसके छिलके हैं उसे भी पानी में ही डालेंगे। छिलके में से सीड्स निकालने हो तो वो भी निकाल सकते हैं। इसके बाद उसे पानी में डालेंगे। छिलके से अच्छी तरह से पूरे शरीर पर रगड़ रगड़ कर नहाना है। साथ में छिलके के साथ बाल्टी में से पानी भी लेते रहना है और पूरे शरीर की सफाई करनी है। शरीर के एक एक अंग को इस पानी से हमें धोना है। मुंह में पानी को भरकर गरारा भी करेंगे ताकि हमारे दांत की भी सफाई हो जाए और मुंह में से दुर्गंध भी चली जाए। नहाने के बाद तुरंत ही टॉवेल से हमें शरीर को पोंछना नहीं है, इसे अपने आप ही सुखाने देना है। पूरा शरीर दो ही मिनट में एकदम ड्राई हो जाएगा। जब हेयर वॉश करना है तभी भी बाल धोते समय पहले शैम्पू करेंगे, फिर नॉर्मल पानी से बालों को धोना है और लास्ट में नींबू वाला पानी से बाल धोएंगे। उसे भी हमें तुरंत ही टॉवेल से पोंछना नहीं है, 10 या 15 मिनट के बाद टॉवेल यूज़ करेंगे। नींबू वाले पानी से बालों में conditioner हो जाएगा और बाल एकदम स्वस्थ और सुंदर हो जाएंगे। घर पर इसे ज़रूर अप्लाई करें और अपनी स्किन और बालों को सुंदर और स्वस्थ बनाए रखें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। नमस्कार, स्वस्थ रहे, खुश रहे।